इस तरह से आपने रैप लगाने और बॉडी का मोमेंटम बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि आप ऐसे खींच रहे हैं फिर ऐसे जा रहे हैं, फिर ये खींच रहे हैं फिर ये जा रहे हैं। इन चीज़ों का भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। हेलो दोस्तों, मैं Ravikant Mamgain आपका स्वागत करता हूं आपके चैनल YOUNG WILD FREE में। हमारा आज का प्रोग्राम beginners workout के ऊपर है। जो बच्चे ना जिम में नए होते हैं और जिनको ये समझ में नहीं आता है कि वो जिम में जब आते हैं शुरुआत में तो कहाँ से अपना स्टार्टअप करें, तो ये वर्कआउट इसी हिसाब से डिज़ाइन किया गया है। इसमें मैं आपको A B C तीन वर्कआउट बताऊंगा जो आपने करने हैं एक एक दिन छोड़ के ना, क्योंकि अभी आपका शुरुआती टाइम है जिम का, तो आप ऐसा मत सोचिए कि आपको हर दिन आके बहुत ज़्यादा एक्सरसाइजें करनी है, ऐसा कुछ नहीं है। आप केवल 1-1.5 घंटे का एक स्टार्टअप शेड्यूल लीजिए और एक दिन कंप्लीट रेस्ट दीजिए। इस हिसाब से अपना वर्कआउट आप स्टार्ट कीजिए। तो इस हिसाब से मैंने A B C ये तैयार किए हैं वर्कआउट। तो आज मैं आपको ए वर्कआउट बताऊंगा। आज आप वर्कआउट ए मैं आपको बताने वाला हूँ। इसके अंदर मैं आपकी पूरी बॉडी कवर होगी, ठीक है, अलग अलग एक्सरसाइजों के जरिए। तो पूरी डिटेल से मैं आपको समझाऊंगा आपने क्या करना है क्या नहीं करना है। आइए चलिए हम शुरुआत करते हैं अपनी पहली एक्सरसाइज से, जो होगी हमारी फ्लैट बेंच प्रेस। ये आपकी चेस्ट मसल की एक्सरसाइज है और ये आपकी अपर बॉडी को एक अच्छा लुक भी देती है और स्ट्रेंथ की एक्सरसाइजों में से एक है, जिससे आपकी आर्म्स में भी स्ट्रेंथ आती है, क्योंकि आर्म्स में ही लोड रहता है पूरा, चेस्ट पूरी फोकस करनी होती है हमें। तो इसको शुरू करते हैं हम। हमारी बेंच प्रेस जो हमारी आज की स्टार्टिंग एक्सरसाइज है, तो इसमें हमने लगाने हैं 4 सेट 8 रैप के। 8 रैप मैंने इसलिए बोले हैं, थोड़ा सा ये स्ट्रेंथ में भी काम करेगा, थोड़ा आप वेट उठा सकते हैं, लेकिन आप अगर आप स्टार्टिंग में हैं तो थोड़ा सा स्टार्टिंग अपने वजन के हिसाब से हल्का लीजिएगा वेट। ये मत देखिए कि आपका जो दोस्त है, पार्टनर है या जो भी आपके साथ एक्सरसाइज कर रहा है तो वो इतना उठा रहा है, आप इतना उठा रहे हैं। आप इस चीज़ को आप हटा दीजिए दिमाग से, आप अपनी स्ट्रेंथ के हिसाब से अपने वेट को चुनें। ये आपका सबसे पहला माइंड सेट होना चाहिए। और दूसरा हम लगाएंगे 4 सेट 8-8 रैप के 4 सेट होंगे, ठीक है। अब मैं आपको दिखाता हूँ हमने क्या करना है।
आपने बार को शोल्डर विड्थ के थोड़ा बाहर पकड़ना है, बहुत अंदर नहीं पकड़ना है बार को, थोड़ा सा आपने इतना इतना बाहर लेना है। आपके हाथ इतने ज्यादा बाहर भी नहीं होने चाहिए, ठीक है। उठाने में जो यहाँ आपके हाथ आए ऐसा नहीं होना चाहिए, आपके हाथ इस तरह आपकी चेस्ट की साइड में आना चाहिए, ठीक है। और आपकी बार यहाँ गर्दन में नहीं आएगी, आपकी बार निप्पल के पास आएगी, ठीक। और जब आप ऊपर उठाएंगे तो आपने सांस छोड़नी है, जब आप नीचे लाएंगे तो सांस लीजिए। 8 रैप हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। और लिफ्ट में आपने खास ध्यान रखना है, आपने झटके से नीचे नहीं लाना है, आपने थोड़ा रोक के लाना है और आराम से उठाना है, ठीक है। इन चीजों का भी आप विशेष ध्यान रखिएगा, इससे इंजरी के चांस भी आपके बहुत कम होंगे, ठीक है। देखिए जब आप उठाते हैं, ठीक, तो आप धीरे से नीचे लाइए और सांस छोड़ते हुए ऊपर ले जाइए। आपने झटके से नहीं लाना है, ठीक है, हल्के मोमेंटम के साथ लाना है। इसी को हम टेम्पो बोलते हैं। यूं हल्का टच करना है सीने पे, ऐसे गिराना नहीं है बार को, यूं नहीं गिराना है, हल्का सा, और फिर उसके बाद आपने उठा देना है। सर नहीं उठाना है, अपना सर बेंच में रखना है, ठीक है। आपका सीना पूरा सटा होना चाहिए, आपके पांव जमीन में होने चाहिए तरीके से। इन सब चीजों का ध्यान दीजिए, आपको लिफ्ट करनी है। इन चीजों का
आप ध्यान रखिएगा, आपकी लिफ्ट बहुत अच्छी होगी। और वार्म अप जरूर कर लें स्टार्टिंग से पहले, एक्सरसाइज जो भी शुरू करें। मैंने आपको वार्म अप नहीं दिखा, वार्म अप के लिए हमारे चैनल में जा सकते हैं, ठीक है। अलग से मैंने एक रूटीन पूरा बना रखा है, आप उसको देखिए। मैं आई बटन में लिंक दे दूंगा आपको वार्म अप का, आप देख लीजिएगा वार्म अप।
अब हमारी सेकंड एक्सरसाइज होगी लेट पुल डाउन। ये हमारी बैक मसल की अच्छी एक्सरसाइजों में से एक है। ये पुलअप जितना ही इफेक्ट आपको देती है, अगर आपसे पुलअप होते नहीं है, आप थोड़ा आपका हैवी वजन है, पुलअप नहीं होते हैं, तो ये बहुत अच्छा उसके साथ एक अल्टरनेटिव एक्सरसाइज हो सकती है बहुत अच्छी तरीके से। तो हम करते हैं लेट पुल डाउन। तो इसमें भी आपकी जो ग्रिप होगी, आपकी शोल्डर विड्थ में ग्रिप होगी एकदम, बहुत ज़्यादा वो मत दीजिए वाइड। इसमें भी एक्सरसाइजें होती हैं, पर हमें स्टार्टिंग के हिसाब से या फील के हिसाब से बहुत अच्छा फील होता है ये वाला ग्रिप। और आपने सीना तन के रखना है, अपने पाँव अच्छे से फंसा के रखिए, अपना सीना तन के रखिए, और बार आपके चिन के नीचे आएगी, बार आपके चिन के नीचे आएगी यहाँ पर, ठीक। जब आप यहाँ पर लाएंगे तो आपने सांस छोड़नी है।
ये हो गए 10 रैप मेरे। आपने 4 सेट लगाने हैं 10 रैप के, ठीक। अपना एक मॉडरेट वेट रख लीजिए, बहुत ज़्यादा हैवी की आवश्यकता नहीं है कि आप झूल रहे हो बार के साथ, पूरा कंट्रोल होना चाहिए। बार वेट आपके इशारों पे नीचे आएगा और आपके इशारों से ऊपर जाएगा, इस तरह का वेट होना चाहिए। बहुत हैवी जाने की आपको आवश्यकता नहीं है। इस तरह से आपने रैप लगाने और बॉडी का मोमेंटम बहुत ज़्यादा नहीं होना चाहिए कि आप ऐसे खींच रहे हैं फिर ऐसे जा रहे हैं, फिर ये खींच रहे हैं फिर ये जा रहे हैं। इन चीज़ों का भी आप ध्यान दीजिएगा, ठीक है। अब हमारी तीसरी एक्सरसाइज होगी सीटेड डंबल प्रेस, ठीक है। ये शोल्डर प्रेस एक्सरसाइज है और ये हमारी शोल्डर की एक्सरसाइज है, बहुत अच्छी। ओवरऑल आपके तीनों हेड इसमें इन्वॉल्व होते हैं, आपका लेटरल, आपका फ्रंट और रियर डेल्ट, आपके तीनों हिट होंगे इसमें। तो आपकी जितनी भी एक्सरसाइज होंगी ना, कंपाउंड एक्सरसाइजें होंगी ज़्यादातर, आपकी आइसोलेशन में एक्सरसाइजें नहीं आएंगी क्योंकि आप बिगिनर्स हैं। तो आपको इस तरह का होना चाहिए आपका वर्कआउट कि जो आपकी अधिक से अधिक मसल को हिट करे, मतलब एक एक्सरसाइज आपकी 3 से 4 मसल्स को हिट कर रही हो, इस तरह का आपकी एक्सरसाइजें होनी चाहिए। इसी हिसाब से मैंने इस वाले ग्रुप में रखी है और आने वाले ग्रुप में रखूंगा, ठीक है। तो अब हम लगाएंगे डंबल प्रेस। तो इसमें आप डंबल ले लीजिए अपने हिसाब से, इसके भी हम 4 सेट लगाएंगे 10-10 रैप के, ठीक है। तो आपके शोल्डर पे डंबल आ जाएंगे यूं, और आपने सीधा अपने सर के ऊपर उठा के आपने सांस छोड़नी है, ठीक है। जब नीचे आएंगे सांस लेनी है, उठाएंगे सांस छोड़नी है। तो ये हो गई आपकी शोल्डर डंबल प्रेस, 4 सेट आपके 10-10 रैप के लगेंगे। इसमें भी आपने सेम ध्यान वही देना है, जो आप नीचे लाएंगे तो आपने सांस लेनी है और जब उठाएंगे सांस छोड़नी है। सांस लेना और छोड़ने का जो इनहेल एक्सहेल का जो एक तरीका होता है वो ऐसा है, तो जब आपकी बॉडी वर्क करती है वर्क, तो वहाँ आपने सांस छोड़नी है। जैसे हमने बेंच प्रेस लगाई तो उसको उठाने में आपको ताकत लगी है तो आपने वहाँ सांस छोड़नी है, ठीक है। डंबल शोल्डर प्रेस थी, उठाने में ताकत लगी है तो आपने वहाँ सांस छोड़नी है। हमने अभी लेट पुल डाउन लगाई तो उसमें खींचने में ताकत लगी है तो आपने जब आप खींचेंगे तो आपने सांस छोड़नी है। हमने ग्रेविटी के अपोजिट हमारे जो भी काम होते हैं उसमें आपने सांस छोड़ना है, ठीक है ना। केबल में ग्रेविटी नहीं देखी जाती, केबल की एक्सरसाइजों में ग्रेविटी नहीं देखी जाती है। आप जितनी भी एक्सरसाइजें ऐसे करेंगे मैनुअल, उनमें ग्रेविटी के अपोजिट ही आपकी सांस छूटेगी, ठीक है। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। अब हमारी चौथी एक्सरसाइज है, अब है लेग एक्सटेंशन। ये ना क्वाड्रिसेप मसल की, जो आपकी थाई का ऊपर का हिस्सा होता है, जो आपको दिखता है सामने से, उस पर काम करती है, ठीक है। ये पूरे क्वाड को आपके पूरे क्वाड को ट्रेन करेगी, ठीक है। तो इसमें भी आपने सेम फंडा वही होगा, जो आप उठाएंगे, सांस छोड़नी है, फिर सांस लेनी, ठीक है। एकदम कंट्रोल रैप होंगे, ठीक है ना। 4 सेट 10 रैप लगाएंगे हम इसके भी। चलिए फिर शुरू करते हैं। ये हो गई लेग एक्सटेंशन कंप्लीट। अब चलिए लेग भी हमारी कंप्लीट हो गई है। अब हम चलेंगे अपने आर्म्स के वर्कआउट में, ठीक है। हम पहले बाइसेप्स लगाएंगे, उसके बाद ट्राइसेप्स लगाएंगे। हमारी 2 एक्सरसाइज बची है आज के शेड्यूल में। अब हमारी पांचवी एक्सरसाइज है, ये हमारी बाइसेप्स को ट्रेन करेगी, ठीक है। और तो इसके लिए मैंने लिया है इजी बार कर्ल। इजी बार कर्ल आसान होगी थोड़ा उठाने में भी। इसके भी हमारे 4 सेट 10 रैप होंगे, ठीक है। ग्रिप आपकी ये होनी चाहिए एकदम वाइड, इतनी ऐसा भी नहीं पकड़ना हमने वाइड, हमने ग्रिप पकड़नी शोल्डर विड्थ पे नॉर्मल, और जब उठाएंगे तो आपने सांस छोड़नी है, ठीक। और इसमें एक ध्यान आपने और देना है, आपकी एल्बो आपकी कोहनियाँ आपके शोल्डर की सीध में होनी चाहिए। आप जब भी बार को उठाएंगे तो आपकी एल्बो शोल्डर की सीध में रहेगी, ना तो पीछे और ना आगे ज़्यादा। आप इस वाले एंगल में अपनी बाइसेप्स कर्ल करिए, ठीक है। यूं हाथों को पूरा खोलिए, हाथों को आधा नहीं खोलना है, पूरा खोलिए हाथों को। अब पूरा ऊपर तक ले जाने की आप कोशिश करिए यूं, ठीक है। और फिर धीरे से नीचे लाइए, ये हो गया आपकी बाइसेप्स कर्ल। और आज की हमारी आखिरी एक्सरसाइज होगी, आज के शेड्यूल की हमारी आखिरी एक्सरसाइज है ट्राइसेप्स रो पुश डाउन, ठीक है। तो इसके हम लगाएंगे 3 सेट, ठीक है, 15 रैप के। हमने 3 सेट कर दिए और हमारे 4-4 सेट थे, इसमें 3 सेट कर दिए तो थोड़ा थोड़ा रैप रेंज हमने बढ़ा दी है, ठीक है। ये आपकी ट्राइसेप्स मसल की है, आपके हाथ का पीछे का हिस्सा ओवरऑल ट्रेन करेगा ये आपके ट्राइसेप्स को, ठीक है। इसमें भी आप जब खींचेंगे तब आपने सांस छोड़नी है। मेरे हो गए 15 रैप। जब भी आप खींचें पूरे कंट्रोल के साथ खींचें, उस पर झटका ज़्यादा ना दें, ठीक है। आपकी बॉडी मोमेंटम, आपके एल्बो और शोल्डर की जो पोजीशन बन गई है इसी पोजीशन में आपने खींचना है। आपने एल्बो आगे पीछे नहीं करनी है खींचने में, नहीं तो आपको एक्सरसाइज कोई फील नहीं होगी। कोई भी एक्सरसाइज हो उसमें आपका मोमेंटम नहीं होना चाहिए। आप जो मसल के लिए कर रहे हैं वो मसल आपकी स्टेबल होनी बहुत ज़रूरी है। स्टेबल होने पे ही वो फील हो पाएगी, ठीक है। अगर आप बैक कर रहे हैं, आप बहुत ज़्यादा हिलेंगे तो आपकी एक्सरसाइज आपको फील नहीं होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, और अगर चैनल में नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर लें। आगे हमारे इससे जुड़े हुए और वीडियो आने वाले हैं। इसका बी शेड्यूल आएगा, इसका सी शेड्यूल आएगा, वो आपने पूरे वीकली करना है। उसमें क्या करना है आपने, या आपकी मंडे को होगी, फिर आपने ट्यूसडे को देना है रेस्ट, उसके बाद वो आप वेनसडे को आपका बी शेड्यूल होगा, फिर आपने थर्सडे को गैप देना है, फिर आपका फ्राइडे को आपका सी शेड्यूल होगा, फिर आपने 2 दिन का गैप देके फिर आपने सोमवार को फिर से रिपीट करना है। तो इस तरह से आपका 3 डेज ऑन होंगे, 3 डेज आपके ऑफ होंगे। इस तरह से आप करिए अपने वर्कआउट को, बहुत अच्छे से करिए, बहुत अच्छा रिजल्ट आएगा। progressive overload भी आप कर सकते हैं। जैसे आप स्टार्टिंग करते हैं वर्कआउट की तो शुरुआत में आपसे हल्का उठेगा, तो आप धीरे, ऐसा नहीं है कि आपने पूरे महीने तक हल्के वेट से ही करना है। अगर आपकी मसल हैवी वेट की तरफ जा रही है तो आप दीजिए उसको हैवी, लेकिन लिमिट से बढ़ाइए वेट को। ऐसा ना हो कि आपने सीधा 5 से 10 किलो बढ़ा दिया है हर जगह, इस तरह से नहीं होगा। आपका जो भी आप एक्सरसाइज आप कर रहे हैं उसमें जो भी आप बढ़ाएंगे वेट, उसको तरीके से बढ़ाइए, एक शेड्यूल वाइज बढ़ाइए, एक कॉपी पूरी बनाइए, उसमें अपना शेड्यूल, अपनी डाइट, किस किस टाइम में इस वीक में आपका वेट इतना था, इस वीक में इतना है, इसका पूरा एक चार्ट बनाइए और उससे आपका ओवरलोड पता चलेगा, आपकी मसल स्ट्रेंथ मालूम चलेगी, ठीक है, और ग्रोथ दिखेगी आपकी बॉडी में, ठीक है। ओके, फिर तब मिलते हैं अगले वीडियो में आपके बी शेड्यूल।